Arvind Kejriwal के कोर्ट में खुलासे के बाद से Atishi ने अपनी और अपने साथियों की गिरफ्तारी की चिंता जताई है। दरअसल Atishi और भारद्वाज का नाम जब से शराब घोटाले और मनी लॉन्ड्रिंग में सामने आया है, तब से आम आदमी पार्टी में हड़कंप का माहौल मचा हुआ है। दरअसल आपको बता दें, इस बीच Atishi BJP पर काफी गंभीर आरोप भी लगाते हुए आई है। बता दें कि दिल्ली सरकार में कैबिनेट मंत्री Atishi को भारतीय जनता पार्टी ने legal notice भी भेजा है। Atishi ने मंगलवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए दावा किया था कि मुझे भाजपा ज्वाइन करने के लिए अप्रोच किया गया था और कहा गया कि मैं BJP में शामिल हो जाऊं और अपना राजनीतिक करियर बचा लूं। अगर भाजपा ज्वाइन नहीं करूंगी तो आने वाले एक महीने में मुझे अरेस्ट कर लिया जाएगा। दरअसल अब इसी बयान को लेकर दिल्ली BJP के मीडिया विभाग की तरफ से Atishi को मानहानि का नोटिस भी भेज दिया गया है। BJP ने कहा है कि उन्होंने पार्टी कार्यकर्ताओं के मान को ठेस पहुंचाई है। पार्टी ने नोटिस में पूछा कि आखिर आपसे किसने संपर्क किया, उसका कोई सबूत है तो जमा करवाइए। ये भी पूछा गया कि आपसे फोन पर संपर्क किया गया है या व्यक्तिगत रूप से संपर्क किया गया है, ये भी बताइए। इसके अलावा Atishi ने यह भी दावा किया था कि आम आदमी पार्टी का सीनियर लीडरशिप हिरासत में है, लेकिन रविवार को रामलीला मैदान पर लाखों लोगों के आने और सड़क पर आम आदमी पार्टी के संघर्ष के बाद भाजपा आने वाले समय में हमारे चार बड़े नेताओं को Jail में डालेगी। दरअसल आने वाले कुछ दिनों में मेरे निजी आवास पर ईडी की रेड होगी, मेरे रिश्तेदारों और परिवार वालों के घर में रेड होगी, हम सबको समन भेजे जाएंगे और फिर गिरफ्तार किया जाएगा। Atishi की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर BJP ने तुरंत प्रतिक्रिया दी थी और कहा था कि शराब घोटाले के सरगना ने जैसी ही अपने दो और प्यादों का नाम लिया, इनकी बौखलाहट बढ़ गई है। झूठे और झांसे की फैक्ट्री में नई स्क्रिप्ट नहीं बन पा रही, वही घिसी पिटी स्क्रिप्ट कल से दोहराए जा रहे हैं। ना कोई सबूत, ना कोई गवाह, बस मन हुआ बोल दिया। Atishi जी, अगर आपको ये सब पुलिस को, एजेंसियों को बताने से किसी ने रोका है, आप ऐसे मनगढ़ंत आरोप लगाने वाले आपके किसी भी नेता ने एफआईआर दर्ज क्यों नहीं कराई? आखिर आपके साथ ऐसी फिरकी बार-बार कौन ले रहा है? ऐसी अनाप शनाप बातें कर आप लोग अपने ही चरित्र को उजागर कर रहे हैं। बेहतर होगा झूठे फर्जी बकवास आरोप लगाने की जगह मुद्दों पर बात करें और बताएं कि सरगना ने आपका नाम क्यों लिया। vijay niar ने आपको क्या रिपोर्ट किया था? क्या गोवा चुनाव में ही शराब घोटाले की रिश्वत उड़ाई गई या किसी अन्य राज्य में भी खर्चा किया गया है? वहीं दूसरी ओर आज Arvind Kejriwal को लेकर हाईकोर्ट में सुनवाई भी चल रही है। ऐसे में ईडी की तरफ से एसबी राजू ने दलीलें पेश की है।